Welcome back to another video. और instagram पे ग्रो करने के लिए, फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए हम लोग पूरी जद्दोजहद कर लेते हैं, मतलब बहुत ज्यादा एफर्ट लगाते हैं, बट एक राइट डायरेक्शन में अगर हमने एफर्ट नहीं लगाए हैं, राइट टॉपिक्स हमें नहीं पता है वीडियो बनाने के लिए, तो वो सारा का सारा एफर्ट जो होता है that is all in vain, मतलब वो पूरा का पूरा पानी में चला जाता है। अब हमें कैसे राइट टॉपिक्स ढूंढने हैं राइट नीश के अकॉर्डिंग, और ट्रेंडिंग टॉपिक्स क्या है, क्या ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे हमें वीडियो बनानी चाहिए, इस वीडियो में डिटेल में उसी के बारे में बात करने वाले हैं। मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहना। मैं ऑलरेडी, मतलब मैं क्या अपने मुंह से बोलूं, but yes I have already hit 1 million and मैंने भी बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाए थे इनिशियली। देन धीरे धीरे पता लग जाता है कि यार मुझे पर्टिकुलर इसी में ही बनानी चाहिए वीडियोस, ये मेरे ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं एंड मैंने वही फॉलो किए, उन्हीं ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे वीडियोस बनाई एंड now मैंने कर लिया 1 मिलियन हिट। एंड आप भी कर सकते हो यार, it's not a big deal, but right direction में मेहनत करके। अब यहाँ पे बहुत सारे तरीके ट्रेंडिंग टॉपिक्स ढूंढने के, वो सारे तरीके मैं इस वीडियो में आपसे डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। देखो देर आर सेवरल वेज। पहली चीज आपको ये क्लियर होना चाहिए, और ये क्लियर भी होगा आप लोगों को कि आप किस नीश में वीडियो बना रहे हो, यानी कि किस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हो। आर यू इन कॉमेडी, और आप हेल्थ से रिलेटेड बना रहे हो, या फिर आप टेक से रिलेटेड बना रहे हो। कंपैरेटिवली अगर मैं टेक की बात करूँ तो यहाँ पे हमें ईजी हो जाता है वीडियोस बनाना, ट्रेंडिंग टॉपिक्स ढूंढना, मतलब हमें न्यूज़ में भी पता लग जाता है। बाकी instagram हमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस देता है जिसमें हमें ये चीज़ बताता है कि भाई ये बनाओ, ये बनाओ, ये ट्रेंड चल रहा है, इस वीडियो पे, इस ऑडियो पे बनाओ, ये ट्रेंड चल रहा है। अब वो आपको कैसे मिलेगा, देखो सबसे पहले आप अपने instagram को खोलो, प्रोफेशनल डैशबोर्ड को खोलो, एंड जैसे आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड खोलोगे ना तो यहाँ पे आप जाओगे, आपको हल्का सा स्क्रॉल डाउन करोगे, नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा रील ट्रेंड्स का। ये वैसे रील ट्रेंड्स अगर आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा इंस्पिरेशन का। इंस्पिरेशन पे जाओ एंड यहाँ पे आप देखोगे आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, one is video and audio. Videos में अगर आप जाते हो तो ये जितनी सारी वीडियोस है ना, ये वो वीडियोस हैं जो या तो ट्रेंड में आने वाली हैं जिन्हें एल्गोरिदम सपोर्ट कर रही है, या ऑलरेडी ट्रेंडिंग है जिन पे मिलियंस में व्यूज है। इसी के नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सजेशंस फॉर यू। ये जो सजेशंस फॉर यू है ना, ये वो वीडियोस हैं जो आपके नीश से रिलेटेड हैं, जिसमें एल्गोरिदम को लगता है कि ये आपका नीश है, आप इसमें ज़्यादा अच्छी वीडियोस बना रहे हो, आपकी वीडियोस इस पर्टिकुलर नीश में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही है, इससे रिलेटेड वीडियोस ये रही, ऐसी वीडियोस बनाओ। इफ आप ऐसी वीडियोस क्रिएट करते हो तो बूम, आपका चैनल ग्रो होगा ही होगा। उसी के साथ साथ हमें ऑडियो को भी नहीं निग्लेक्ट करना है, हमें इग्नोर नहीं करना है। हल्का सा साइड में देखो ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा है। ये जो ऑडियो का ऑप्शन है ना, यहाँ पे जितनी भी ऑडियोस है, देखो ये सारी एरोज दिख रही है यहाँ पे, ये सारी ऑडियो ट्रेंडिंग ऑडियोस है। अगर आप कोई भी वीडियोस बना रहे हो, किसी से भी रिलेटेड वीडियो बना रहे हो, तो इन ऑडियोज़ को आप उसमें जाओ, उसमें लगाओ एडिट करते टाइम एंड फिर देखना आपकी reels कैसे अच्छा परफॉर्म करती है। ये ऑप्शन instagram ने हमें दे दिया, यहाँ से आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स ढूंढ सकते हो। आपको नीश क्लियर है। अब मैं बता देता हूँ दूसरा ऑप्शन, यही आपके नीश रिलेटेड, चाहे आप किसी भी कैटेगरी में काम कर रहे हो, किसी भी कैटेगरी में वीडियोस बना रहे हो, विच इज एक्सप्लोर पेज. ये सबसे बड़ा एंड सबसे आसान तरीका है हमें ये ढूंढने का कि कौन सी वीडियोस सबसे ज़्यादा ट्रेंड कर रही है। वैसे तो एक्सप्लोर पेज पे हमें 50% वो reels भी आती है जो हमारे इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग है, लेकिन हमें 50% वो रील भी दिखाई जाती है एक्सप्लोर पेज पे जो ट्रेंड कर रही हैं। यस yes, आपको अपने नीश से रिलेटेड वो ट्रेंडिंग टॉपिक्स देखने, वो वीडियोस देखनी है, यहाँ पे उन्हें खोल खोल के देख लेना। मैं भी ऐसे ही करता हूँ, मतलब मैं टेक में हूँ लेकिन टेक से रिलेटेड वीडियोस अगर मैं अपना एक्सप्लोर पेज खोल के देखूंगा तो यहाँ पे मुझे बहुत सारी वीडियोस दिख जाएंगी मेरे नीश से रिलेटेड, मेरी कैटेगरी से रिलेटेड, एंड मैं उन पे वीडियोस बनाऊंगा। क्योंकि जो एक्सप्लोर पेज पे वीडियो आ रही है ना, that means वो ऑलरेडी मिलियन हिट कर चुकी है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूंगा तो मुझे बहुत सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। मैं यहाँ से भी टॉपिक्स और ट्रेंडिंग reels देख सकता हूँ जिस पर मुझे वीडियो क्रिएट करनी चाहिए। इससे नेक्स्ट जो हमें ऑप्शन मिलता है वो है सर्च बार का। यस, सर्च बार को बिल्कुल भी इग्नोर मत करो। आपको कोई वीडियो बनानी है, आप सोच रहे हो यार कौन सी वीडियो बनाऊं, कौन सी वीडियो बनाऊं, एंड आपको पता लग गया आपको जैसे बनानी है, आ, मैं फ़ोन से रिलेटेड मैं बोलूँ आईफोन, तो मैं सर्च बार में जाऊंगा, हैशटैग आईफोन लिखूंगा, तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें आएंगी ना, अकाउंट्स, reels, फॉर यू, ये फॉर यू करके जो आ रहा है ना, इसमें जो reels है ये हैशटैग पे जो जो मतलब ट्रेंड कर रही है, सबसे पहली वीडियोज उठा के आप देखोगे तो you notice कि वो वीडियो viral है। ओके, तो आप उससे रिलेटेड बिल्कुल मिलता जुलता हुक और मतलब जो हुक्स होते हैं ना, हमें वही यूज़ करने एंड उसी से सिमिलर वीडियो बनानी है एंड वही हैशटैग लगाने अपने वीडियोस में, वीडियो viral होगी होगी। वहीं अगर बात करें प्रोटीन की, अगर आप हेल्थ में हो तो आप हैशटैग प्रोटीन लिखना सर्च बार में एंड यहाँ पे भी आपको जो ट्रेंडिंग वीडियोस है वो दिख जाएंगी। एंड अगर आप और किसी नीश में हो, कोई कॉमेडी नीश में हो, तो कॉमेडी नीश में तो देखो मोस्टली आपको एक्सप्लोर पेज पे ही आपकी दिख जाएंगी। प्लस कॉमेडी नीश में तो इतनी सारी मतलब रिलेटेबिलिटी है, मतलब आपको पता है जो ट्रेंड मोस्टली जो ट्रेंड viral होता है वो कॉमेडी वाला ही होता है या फिर कोई सॉन्ग वाला होता है। तो आप अगर कॉमेडी वाला बना रहे हो तो आपको तो फिर रील ही स्क्रॉल करनी पड़ेगी, आपको डेली कंटेंट कंज्यूम करना पड़ेगा। एक आध घंटे, मैं ये नहीं कह रहा पूरे दिन रील देखो, लेकिन अगर एक आध घंटे आप कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो और एक्सप्लोर पेज पे आपको कोई बार बार रील आ रही है या कोई भी बार बार रील अगर आपके सामने घूम रही है तो आप समझ जाना कि ये रील ट्रेंडिंग है, आप उससे रिलेटेड वीडियोस बना सकते हो। हमें सिर्फ अपने ही इसी चीज़ पे नहीं स्टक होना है, आपको अपने जो मतलब आप जिससे भी रिलेटेड कंटेंट बना रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं टेक से रिलेटेड कंटेंट बना रहा हूँ, आप कॉमेडी से रिलेटेड बना रहे हो, तो आपने डेफिनेटली कुछ ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो किया होगा जो सेम आपकी नीश में है। मैं ये नहीं कह रहा कॉपी देम, बट एक इंस्पिरेशन भी होती है। Just get inspired from them, उनसे इंस्पिरेशन लो एंड उनके जैसा नहीं, उनसे सिमिलर कंटेंट क्रिएट करने की कोशिश करो, क्योंकि जो ऑलरेडी जो ट्रेंड सेटर है, जो जो ट्रेंड ही बनाते हैं, मतलब जिनकी वजह से ट्रेंड आता है इंस्टाग्राम पे, तो अगर आप उन्हें फॉलो करके रखोगे तो आपको वहां से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप उसी से मिलता जुलता कंटेंट बना सकते हो एंड फिर कौन रोक रहा है आपको? बिल्कुल कोई भी नहीं रोक सकता आपके अकाउंट को ग्रो होने से, आपके फॉलोअर्स बढ़ने से, आपके अकाउंट की रीच बढ़ने से। एंड अगर आप किसी डिफरेंट नीश में हो, फॉर एग्जांपल आप टेक नीश में हो, तो टेक नीश में तो आपको हमेशा ट्रेंड्स के साथ ही रहना पड़ेगा। एंड ट्रेंड आपको जो है, मतलब आए दिन नए फ़ोन, आए दिन नई गाड़ियाँ, हर दिन मतलब नई टेक्नोलॉजी आ रही है, तो आपको सिर्फ इंस्टाग्राम पे ही नहीं रुकना है। देन आपको न्यूज़पेपर्स पढ़ने हैं, आपको न्यूज़ देखनी है, आपको टेक न्यूज़ देखनी है, और कुछ ऐसी एप्लीकेशंस है जिन्हें आप इंस्टॉल कर सकते हो जो आपको tech news daily daily provide कराएगी। एंड उसी के साथ साथ कुछ वेबसाइट्स हैं, अगर आप चाहते हो मैं उन्हें डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना, तो मैं बाद में डिस्क्रिप्शन अपडेट कर दूंगा, वहां पे आप जाके चेक कर सकते हो। तो उन वेबसाइट्स को भी आप फॉलो करके आपको डेली ट्रेंडिंग नए टॉपिक्स मिलते रहेंगे। बट इन सब चीज़ों में हमें एक चीज़ रखनी है याद, हमें अपनी ऑथेंटिसिटी नहीं गंवानी है, हमें मतलब हमें हमारा टेस्ट भी देना है, हमें हमारा एक जो होता है ना, लोगों को ये पता होना चाहिए yes this is Raj Choudhary, ये उसकी आवाज़ है, ये उसका स्टाइल है, वो ऐसे वीडियोस बनाता है। तो ये आपको अपनी ऑडियंस को रियलाइज कराना है कि ये मेरी एक ऑथेंटिसिटी है, मैं ऐसा वीडियो बनाता हूँ, this is my tone, okay, जिससे लोगों को याद भी, अगर लोग कोई वीडियो सुन भी रहे हैं ना तो उन्हें पता लग जाए यार ये आवाज़ तो उसकी है। तो ऐसा अपना खुद का टेस्ट भी उसमें डालना है। एंड जितने ज़्यादा यूनिक रहोगे उतने ज़्यादा जाने जाओगे, राइट। तो बस यही है, मैंने बता दिया आपको सारे वेज कहाँ से हमें ट्रेंडिंग टॉपिक्स मिलेंगे एंड आपको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है to get viral, to get more followers and get Instagram reach increased, okay. बाकी आई होप इस वीडियो से आपको पक्का कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। इफ मिला है तो कमेंट बॉक्स में येस नो लिख देना। बाकी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दो कि मुझे वेबसाइट्स अपडेट करनी चाहिए, एप्लीकेशंस और बता दूं मैं आपको, तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दो। वीडियो पसंद आई है लाइक कर दो। बाकी आई होप आपने सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, अगर नहीं किया है तो कर दो यार, बिल्कुल फ्री है and we are very close to hit 1.5 million, तो करा दो जल्दी से, ओके।